और ऐसे 29 लोगों की किरबतारी भी सरकार ने की है प्रसासे आँपे पुलिस ने की है इस घटना की तह में हम लोग पूरी तरह जा रहे हैं इसके लिए हम लोगों ने दो कमिटियां पहले से ही घठित की हैं एक राजोस्वे से समंधिद वाद 1955-1989-2017 इन तीनों प्रकरण में कहां कहां पे भार्ट किसके अस्तर पर हुई है इसके लिए अपर मुख्य सचीव राजोस्व के जख्ता में एक कमेटी घठित की गई है साथ-साथ यहां पर पुलिस के अस्तर पर कहां पे खामी रही हुई कि सौभाई गुरुप से पुलिस को सुचना दे जाने के बाबजूद फिर भी यहाँ पर इतने बड़ी घटना घटित हुई इसके लिए अपर महानिदेशक पुलिस वारानसी जौन की कोई इस बात की जांस दी गई है कि अगर पहले से सुचना थी तो फिर इस पर कोई इस प्रकार की निरोधात्मक कारवाई क्यों नहीं की गई गटना को रोका जा सकता था प्रारंबिक उसमें फलके जो बीट का सिपाई फलके का दरोगा इंस्पेक्टर डिप्टी एस्पी और तैसील के SDM की भूमिका जो सामने आई थी उनके खिलाब कारवाई की जा चुकी है लेकिन अभी इसकी तोह में भी बहुत सारे ऐसे नाम है जिनकी जो राजनितिक प्रिष्ट भूमि से जुड़े वे थे और जिनोंने लगातार आजादी के बाद यानि 1954 के बाद से लेकर के इस प्र बलके पूरे सोन भद्र जन्पद में ऐसे बहुत सारे प्रकण हमारे संग्यान में आये हैं जिसे हमारी सरकार कारे कर रही है और उन सभी चेरों को हम बेनकाप करेंगे जिनोंने बनवासियों की जनजातिय समदाय की भूमि पर जबरन कपचा करके उने उनकी भूमि से वहां से जुड़े वे लगबख 34 गाओं में समस्या का समाधान दिगत दो वर्स में किया सोन भद्र मिर्जापूर बिंद छेतर में अभी ये कारवाई हमारी प्रारंब होने ही वाली थी कि ये तुर्भागिपुन घटना घटित हुई है और मैं इस बात के लिए आस्वस् जाएगी और उन सभी चेहरों को बेनकाब करेगी जो आज घड़्याली आसू बहाने का कारे कर रहे हैं लेकिन इसकी पूरी प्रिष्ट भूमी उन लोगों ने रची थी उन लोगों के समय में कब कब क्या घटना घटित हुई थी यह दोत का दोत और पानी का पानी सब के स रहे हैं उस पर कारवाई चल लए है और उंबा और मोर्तिया गाउं एक ही नहीं यहां पर दर्जनों ऐसे गाउं में इस प्रकार के प्रकण सामने आये हैं और इस में इस मामले में हम लोग एक तो कारवाई इसको बढ़ा रहे हैं दूसरा आने वाले समय में इस प्रकार की गटनाओं की पुंडा विर्ती को रोका जा सके इस पर भी प्रभावी कारवाई करने की तेखे देखे मैं हम वही कह रहे हैं कि 1955 और 1989 में जो घटना घटित होती है कि यहां पर जन जाती है समदाय की भूमी को या जिसको वर्सों से जोते बोते आ रहे थे उस भूमी को एक पब्लिक ट्रस्ट के नाम पर किसाधार पर किया गया दूसरा पब्लिक ट्रस्ट की भूमी कुछ लोगों के नाम पर कैसे हो गई है और फिर कुछ लोगों के नाम की भूमे ट्रांसफर होकर के रइश्टी भी हो जाती है ये कैसे होती है इन सभी के प्रकण के लिए हमने अपर मुख्य सची हो राजस्व की धेक्स्ता में एक कमेटी गठित की है और दस दिन के अंदर उनसे रिपोर्ट मांगी है दस दिन के अंदर इस पर प्रभावी कारवाई भी देखने को मिलेगी सवाल ये है कि पाप तो उन्हीं का है इस पाप के लिए भी जिम्मेदार है और इस पाप की सजा के लिए भी उनको त्यार रहनती